नमस्कार दोस्तो फ्लीब काट पे लेटर अम जोब इस तरीके का एक प्रूब्लम आ रहे हैं यहाँ पर बताया ज़रा है योर फ्लीब काट पे लेटर एकाउंट इज ब्लॉगेड डिव टू नॉन अधारनेंस फोर एक के पे लेटर एंड एमाई पोलिसी बताया ज़रा कि आपका फ्लीब काट पे लेटर एकाउंट बंद कर दिया गया है आपने फ्लीब काट पे लेटर एंड इमाई का सब्ली से प्लीसी आपने पालान नहीं किया हुआ है इसके बाद यहाँ पर देखे पताया ज़रा है कि दिसंबर का जो भी टीमाउंट है वो पेमेंट जोए भी प्रसीड में अभी तक वा नहीं होगा कि या यहाँ पर आपको डेखने के लिए यहां पर आप क्लिक कर सकते हैं कि आपने फिलीप काट पे लेटर का पैसा जोए कॉब जामा किया हुए कॉब आपने फिलीप काट पे लेटर एमाउंट जोए यूज किया हुए किन पोड़क्ट जोए खरिदने के लिए आप यहां से चेक कर लिजेगा लेकिन अगर आपने FlipKart Pay later को टाइम पे पेमेंट कर रहे हैं इसके बावजूद भी आपका FlipKart Pay later का एकाउंट बंद हो चुका है तो आपको FlipKart Pay later एकाउंट को अनब्लोग कैसे कराना है चलिए आए आज किस नए वीडियो में जानते हैं प्रफ्रेंट अपर जो ए अन्ड ब्लोग हो जाए तो फ्रेंट मेरे नम है विसाल तुमार आप देख रहें प्यारा चैनल बारमाटे चैनल पर नाये आए तो जूर सी चैनल को सस्क्राइड कीजिएगा प्लिपकाण प्लेटर आकांट बंद कर दिया जाता है पहला काणन जो हे फ़िल जन्रेट करना होता है मांगों ऑपने फ्लीपकाण प्लेटर आमांट के पैलेस आपने के जैसे एकजाप़ प्वंद्राइब लेटर के लिमिट मिला हुए ता आपने जो है इस मंद्च जो है आपने एक हजार रुपए जो है खरच किया हुए या दो रुपए अगर आप उस पैसे पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका लेट डियूज हो गया लेट आपको देना होगा इसके बाद आप पेमेंट नहीं कीजेगा तो आपका एकाउंट जो है फ्लिपक पे लेटर के अकाउंट बंद कर दिया जाएगा पॉलोग कर दिया जाएगा दूसरा जो है ऐसे ते पना आपको ऐसे नाटर्जद कॉर्ण Time किया रहे। आता आपको तको स्सुर्म्न सहाई से करना है जो है कि आपको जो है लोन जो company दिया है जैसे कि idfc bank जो है लोन दिया है फ्लिप कट पे लेटर में तो उनका भी एक rule है थापको भी उनका है रूल जो है सही से परण करना है अगर वह rule सब आप सही से परण कीजेगा तो आपका account जो है को भी बंद नहीं होगा इसके बाद आ अगर आपका मीनी KYC है तो ज्यादतर प्रोब्लम देखने को मिल रहा होगा तो देखें इसे आप चेक कर सकते हैं कि आपका KYC चल दे बंद हुए या नहीं है आप लोग फिलीप कट ओपन कर लिजेगा ओपन कर देने बाद आपको एकाउंट ओला अप्शन पर जो है क्लिक कि जेगा इसके बाद आप लोग यहां पर चेक कर सकते हैं KYC स्टेटस में कि आपका KYC के स्टेटस क्या है अगर एक्सपैर हुआ होगा तो वहीं पर बता दिये जाएगा अगर KYC आपका एकसपैर हो जाएगा तब फिलीप कट पे लेटर जो एकाउंट बंद कर दिया जाता ह ता आप मोई से जो है दुबार रीक वाइसी करके चालो कर सकते हैं फिलीप कट पे लेटर एकाउंट अच्छो पांचवा सबसे बड़ा एरर इसमें यह देखने को मिलता है ग्लीचिंग और अगर आप फिलीप कट पे लेटर जो है टाइम से बिल पेमेंट भी कर रहे हैं स के का कशल यह देखने के वाद हैंसे- आपको सबसे करेंगानिast नहीं मिल और एकाउंट एकंट बंन हो चुका है तो कैसे अंबलोंक है है अकनल चाल हो जाएगा इस विडियो को देखने के बादा या अा सडिक्सक्र या मैल करना चाने आकार तो हुआ गल दोर इनके पास कॉस्टमर के नंबर करेंगे इस मेल करेंगे इस मेल करेंगे इसमें सब्सक्राइब करना होगा हमारा फिलिप कार्ट पे लेटर एकाउंट जो है अन बलॉग कराना है मैसेज में आपको क्या लिखना है यहां से पहले दिखिए जो भी आपका डिव मांट है उसको सबसे पहले पेमेंट कीजिएगा फिलिप कार्ट पे लेटर में जो भी आपका डिव मांट बताया जा रहा है इसके बाद आप लोग सेंड कर दीजेगा सेंड कर देने के बाद आपका 48 गंट या 7 दिन तक जो आपका चेक किये जाएगा कि आप एक्ट्वल फिलिप काट पेर लेटर का सभी रूट को पालन कर रहे है तो आपका एकाउंट फिर से दुबारा चालो कर दिये जाएगा अगर आपका glitch, error और प्रोब्लम के वाज़े से बंद हुआ है तो इसमें आपका एकाउंट आटमेटिक जो चलो हुजा इसमें आपका कोई भी प्रोब्लम नहीं आने वाला है वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक किजे इस वीडियो को देखेने एक बात आगर आपके मन में कोई भी डाउट है नीचे हमें प्यारा सा कॉमेंट करके बता सकते हैं